गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम भाग्यम में और भाग्यम के इस विशेष सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज ऑरिकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और हम ऐसा क्या करें जिससे आज के दिन को हम और भी बेहतरीन बना सकते हैं। अगर किसी प्रकार की कोई भी हर्डल है, कोई भी परेशानी है, तो हम कैसे उससे ओवरकम करें। इसके लिए दोस्तों हम एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। यदि आप नहीं जानते कि कौन सा है आपका मूलांक और कौन सी आपकी रीडिंग होगी, तो एक एग्जाम्पल देके आपको बताना चाहूंगी। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 22 यानी कि 22, तो 2 और 2 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 4, तो 4 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 17 अगस्त 2023। आज की तारीख यानी कि 17, 1 और 7 को जोड़ेंगे तो जोड़ आएगा नंबर 8। 8 है आज की तारीख का मूलांक, जिसके स्वामी हैं शनि। तो शनि देव जो हैं उनका क्या इम्पैक्ट आज एक से लेकर नौ मूलांक तक के जातकों पर पड़ रहा है, क्या हमें डिवाइन गाइडेंस वो दे रहे हैं जिससे आज के दिन को हम बेहतरीन बनाएं, आइए हम जानते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको तो पता ही है दोस्तों कि हर रोज़ हम किसी एक ऐसे विशेष मुद्दे पर बात करते हैं, एक ऐसी विशेष जानकारी हम आपको देते हैं जो कहीं ना कहीं हमारे लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक रहती है। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ रुद्राक्ष के बारे में। देखिए, मैंने भी रुद्राक्ष धारण कर रखा है। रुद्राक्ष जो है उसके बारे में सबसे पहले ये चीज़ जानना ज़रूरी है कि रुद्राक्ष आखिर में है क्या और इसकी उत्पत्ति कैसे हुई। इसके विषय में और बहुत सारी बातें मैं आपको आने वाले एपिसोड्स में बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले आज के एपिसोड में ये जानना बहुत ज़रूरी है। मित्रों, पुराणों के अनुसार, शास्त्रों के अनुसार पूर्व समय में त्रिपुर नाम का एक राक्षस हुआ था जिसने कि बहुत ज़्यादा जो है वो परेशान कर दिया था, तबाही मचा दी थी और देवताओं को, मनुष्यों को, सबको उन्होंने परेशान करना शुरू किया। तो ऐसे में जितने भी देवता थे वो सभी परेशान होकर और भगवान शिव के जो रुद्र अवतार थे उनके पास वो गए, भगवान शिव के पास। उस वक्त वो पूरे रुद्र स्वरूप में अपने थे और उनसे उन्होंने जो है प्रार्थना की। और प्रार्थना जब की उन्होंने और भगवान शिव ने जब अपने त्रिनेत्र से सारा देखा त्रिपुर के जो कारनामे थे, तो वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो क्रोध में आ गए। और ऐसे में उन्होंने एक महाघोर, जिसे हम अघोर कहते हैं, अघोर शस्त्र का उन्होंने जो है उस वक्त वो अघोर शस्त्र को उन्होंने उत्पन्न किया। और जब उन्होंने अघोर शस्त्र को जब वो उत्पन्न कर रहे थे, उस विषय का जब वो चिंतन कर रहे थे, उस वक्त उनकी आंखों से अश्रु धारा बह निकली। और जब वो रोए हैं तो उनके जो आंसू थे वही जो है जब धरती पे पड़े तो उससे जो है एक वृक्ष बने और उन वृक्षों को जो है वो रुद्राक्ष कहा जाता है। और ऐसा कहा जाता है कि जो रुद्राक्ष है उसको धारण करने से कई प्रकार की सकारात्मक ऊर्जा हमें प्राप्त होती हैं, भगवान शिव की कृपा हमें प्राप्त होती है, हर प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा जो है वो हमसे कोसों दूर रहती है। और एक और विशेष बात कि जब रुद्राक्ष का जब पेड़ आता है तो उसका जो फल निकलता है तो उसका फल रुद्राक्ष नहीं होता, बल्कि जब वो फल सूख जाता है तो उसके अंदर का जो बीज होता है उसे हम रुद्राक्ष कहते हैं, जो कि पुराने समय में तो एक से लेकर 21 मुखी, क्योंकि उसके ऊपर जो धारियां बनी रहती है उसे हम उसका मुख कहते हैं, तो वो एक मुखी दो मुखी ऐसे अलग अलग प्रकार के होते हैं। तो एक से लेकर 21 मुखी तक के रुद्राक्ष पहले के समय में वृक्ष पर आते थे, लेकिन चूंकि कलयुग चल रहा है, धीरे धीरे जो है वो कई प्रकार की चीज़ें जो हैं वो घटती जा रही हैं। मैं कह घटती नहीं बल्कि वो मेरे ख्याल से गुप्त होती जा रही हैं, वो रहस्यमयी होती जा रही हैं। तो कहीं ना कहीं अब चौदह मुखी तक रुद्राक्ष जो है वो ईजिली अवेलेबल हो पाते हैं, फिर भी काफ़ी दुर्लभ होते हैं इनमें से कई रुद्राक्ष। तो आइए दोस्तों, ये जानकारी जो आपको मिली, बाकी की जानकारियां हमारे आगे के एपिसोड में। तो आइए जानते हैं आज के दिन मूलांक एक के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, आज यानी कि 17 अगस्त 2023 के लिए। और परमात्मा मूलांक एक के लिए हमें कह रहे हैं, अबंडेंस का कार्ड है। आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। लकी जो रंग है वो है इंद्रधनुषीय रंग, और आपको कहा जा रहा है कि आज का दिन आपका इतना अच्छा है कि जो भी कोई कार्य आपके अटके हुए थे, जो परेशानियां चली आ रही थी, आज उसका अंत होगा। कहीं ना कहीं आज का दिन आपको अबंडेंस की प्राप्ति होगी, संपूर्णता, प्रचुरता, धन धान्य से संपन्न आज आप होंगे। आज का दिन आप बहुत अच्छा महसूस करने वाले हैं, लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे। कहीं ना कहीं अगर आपका अटका हुआ धन था तो वो भी आपको प्राप्त होगा। कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़, नए कार्य आज के दिन आपके आगे बढ़ सकते हैं जो कि आपकी ग्रोथ में आपकी सहायता करेंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 17 अगस्त 2023 के लिए और मूलांक दो के लिए हमें कहा जा रहा है, फिर से अबंडेंस का कार्ड आया है। मूलांक दो के जातकों को भी कहा जा रहा है कि आज का दिन जो है वो बहुत ही अच्छा है और अबंडेंस आज आपको प्राप्त होने वाली है। कुल मिला के जो भी चीज़ आप प्राप्त करना चाह रहे थे आज आप उसे इजीली पा लेंगे। जो भी कोई कार्य में आज आप हाथ डालेंगे वो कार्य आपका बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ने वाला है। अगर वित्तीय संबंधी इन्वेस्टमेंट करना है, कोई नया कार्य आरंभ करना है तो बिल्कुल आप आज के दिन कर सकते हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 17 अगस्त 2023 के लिए और मूलांक तीन के लिए हमें कहा जा रहा है, हीलिंग का कार्ड है। आज के दिन आपको हीलिंग की आवश्यकता पड़ने वाली है।
आज थोड़ी बहुत बेचैनी आप महसूस कर सकते हैं, थोड़े आप परेशान हो सकते हैं। पैसे के लेन देन में आज आप सावधानी बरतें, कोई भी ऐसा कार्य ना करें जिसमें आपको दूसरों से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन लगानी पड़ रही है, बल्कि आज के दिन आपको अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना है। और ये जो स्वास्थ्य है ये शारीरिक के साथ साथ मानसिक और भावनात्मक स्वास्थ्य भी है। तो कुल मिला के आज सारा ध्यान आपको खुद की वेलबींग पर देना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 17 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमसे कहा जा रहा है, वाह, द लवर्स का कार्ड है। आपका जो लकी नंबर है वो है नंबर छः और आपको कहा जा रहा है कि आज का जो दिन है वो प्रेम प्रसंग का है। आज का जो दिन है वो कहीं ना कहीं रोमांस और लव से भरा हुआ होगा। आज के दिन अगर आप अपने पार्टनर के साथ एक अच्छा समय व्यतीत करते हैं तो नो डाउट बहुत ही बेहतर आपके लिए रहेगा, उसका रिजल्ट बहुत अच्छा रहेगा। आज आपके जो पार्टनर हैं वो लाइफ पार्टनर हो सकते हैं, बिजनेस पार्टनर भी हो सकते हैं कि आप बिजनेस में अपनी एक नई रूपरेखा तैयार करें। आपका जो जो लोग आपको पसंद करते हैं, आज जो लोग आपको प्रेम करते हैं, आपके जो परिवारजन हैं, उनके साथ एक बहुत अच्छा समय आप व्यतीत कर पाएंगे। और वो लोग जो कि सिंगल हैं उन्हें कमिटमेंट मिल सकता है, प्रेम प्रसंग के प्रस्ताव आ सकते हैं, विवाह के प्रस्ताव भी मिल सकते हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 17 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमको कहा जा रहा है, अवेयरनेस का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर आठ और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको अपने फील्ड से रिलेटेड कुछ ऐसी जानकारी आपको प्राप्त होगी जो कहीं ना कहीं आपके थॉट प्रोसेस को चेंज कर देगी। आज के दिन आपको ऐसी बात पता चलेगी जो कि अमूमन आपसे हो सकता है छुपाई जा रही हो। तो आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कोई भी आपको आज धन का इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, आ, पैसे के लेन देन में सावधानी बरतनी है, किसी पर भी आंख मूंद कर आज आपको भरोसा नहीं करना है, क्योंकि आज के दिन कोशिश कीजिए आपका आर एंड डी कहते हैं ना, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, आज का दिन उस चीज़ का आपका दिन है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 17 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है, कंडीशनिंग का कार्ड है, लकी नंबर है आपका तीन और आपको कहा जा रहा है कि आपके आसपास की जो परिस्थिति है उसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा जो है बंधा हुआ महसूस करते हैं। आप बहुत ज़्यादा अपने आप को अपनी कंडीशंस में रखा हुआ है कि मैं ये नहीं कर सकती, मैं वो नहीं कर सकती, मेरे साथ ये परेशानी है, वो परेशानी है, ये सिचुएशन है, वो सिचुएशन है।
डिवाइन आपको क्या कह रहे हैं? बाहर निकलिए। आपने खुद आपकी अपनी मानसिकता ने ही आपको बांधा हुआ है। दूसरों के ऊपर आपको नहीं देखना है, नहीं ध्यान देना, बल्कि खुद के ऊपर ध्यान देना है। खुद की मानसिकता को आपको बदलने की ज़रूरत है। आप असहाय महसूस मत कीजिए, बल्कि चीज़ों से बाहर निकलिए। अपनी उस नेगेटिव थॉट प्रोसेस से आज आपको बाहर निकलने की ज़रूरत है, क्योंकि आप केपेबल हैं। You have that talent, you have that power within you, लेकिन आप उस चीज़ के बारे में समझ नहीं रहे हैं, आप अपने आप को ही नहीं पहचान पा रहे हैं कि आप कितने ज़्यादा टैलेंटेड हैं। तो आज के दिन आप दूसरों के ऊपर आश्रित ना रहें, दूसरों को ना देखें, बल्कि खुद के ऊपर काम करें और अपने आप को इन कंडीशन से मुक्त करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 17 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमें कहा जा रहा है, प्रोजेक्शन का कार्ड है, लकी नंबर है आपका सात। और आपको कहा जा रहा है कि आज आपके आसपास जो भी कुछ घटित होने वाला है वो आपका अपना प्रोजेक्शन इमेज है, आपका अपना मिरर इमेज है। अगर आसपास की परिस्थिति आपके अनुकूल है तो वेल एंड गुड है, whatever you are doing it is good. लेकिन अगर किसी प्रकार से आपको लगता है कि आपके आसपास की जो परिस्थिति है वो आपके प्रतिकूल हो रही है, आपके फेवरेबल में नहीं है, तो बाहर की परिस्थिति को बदलने के बजाय आपको अपने आप को भीतर से चेंज करना बहुत ज़रूरी है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 17 अगस्त 2023 के लिए। आज की तारीख जो है उसका जोड़ भी है नंबर आठ और मूलांक आठ की हम बात कर रहे हैं। हमसे कहा जा रहा है ट्रस्ट, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन परमात्मा की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। जो भी कोई हर्डल, परेशानी, कुछ भी अगर आप महसूस कर पा रहे थे इतने दिन से, तो अब आपको जो है सब कुछ डिवाइन पर छोड़ देना चाहिए। दो ही बातें हैं ना, या तो आसपास की परिस्थिति को बदलने की ताकत रखो, क्षमता रखो, नहीं बदल पा रहे हो तो फिर भगवान के ऊपर छोड़ दो। तो आज के दिन आपको हर चीज़ को डिवाइन को समर्पित कर देना चाहिए। फॉरगेट एंड फॉरगिव में आपको आगे बढ़ जाना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 17 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमें कहा जा रहा है ट्रस्ट का कार्ड है। देखिए कार्ड जो है वो रिपीट हुआ है और मूलांक नौ के जातकों को भी कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको सरेंडरेंस एंड एक्सेप्टेंस करना चाहिए। परमात्मा पर आप भरोसा रखें, जो भी कोई आप कार्य कर रहे हैं, जो भी कोई आपकी अंतरात्मा आपको गाइड कर रही है, you should follow that. और कहीं ना कहीं आज के दिन अगर आपको लगता है कि किसी व्यक्ति या विशेष परिस्थिति के बारे में कुछ किसी प्रकार के नकारात्मक विचार या ख्याल आपके जहन में आ रहे हैं, तो आपको डिवाइन क्या कह रहा है, सब कुछ परमात्मा पर छोड़ दीजिए और अपने कार्य में आगे बढ़े, अपने ऊपर फोकस कीजिए। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। मैं मिलूंगी आपसे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।
Viewers.